जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों 250 ग्राम पंचायतें अब नगर पंचायत बनने जा रही हैं। बहुत ही शानदार अपडेट है विकास के तौर पे देखा जाए तो। अब रही बात जो भी ग्राम पंचायत में कर्मचारी थे उनका क्या होगा, इस विषय पर भी हम आगे चर्चा करने वाले हैं। लेकिन आपसे निवेदन करेंगे आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि आपको हर एक लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिले और आप सही जानकारी से रूबरू हो सके, सही जानकारी को जान पाएँ और समझ पाएँ। दोस्तों, अगर ग्राम पंचायतें नगर पंचायत बनती हैं तो उनका बजट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाने वाला है। हालांकि ये भी सही है कि बहुत सारी ग्राम पंचायतें मिला के एक नगर पंचायत बनता है, जैसे कि दस ग्राम पंचायतें मिल गई, बारह ग्राम पंचायतें मिल गई, ऐसे मिला के एक नगर पंचायत बनता है। हालांकि मिनिमम अगर बात करें तो दस हज़ार से कम नहीं होना चाहिए। जो भी नगर पंचायत है उसका जो पॉपुलेशन है दस हज़ार से कम नहीं होना चाहिए। रही बात इससे अधिक भी हो सकते हैं, अगर दस हज़ार से अधिक हैं तो फिर उसमें भी वार्ड होने वाले हैं। जैसे कि अगर दस हज़ार है तो उसमें दस वार्ड बनेंगे, अधिक अगर है तो उसमें वार्ड फिर अधिक हो जाने वाले हैं। तो दोस्तों ये है अपडेट और बहुत ही बेहतरीन अपडेट है। और मैं जहाँ तक देख पा रहा हूँ कि इससे जो भी विकास है, अगर जो भी ग्राम पंचायत नगर पंचायत का रूप ले रही हैं तो बहुत ही बेहतरीन अपडेट है। अब वहाँ पे जो विकास का कार्य है वो बेहतर तरीके से हो जाएगा, क्योंकि ग्राम पंचायत में जो भी राशि आती है, धनराशि आती है खर्च करने के लिए, उससे कई गुना ज़्यादा नगर पंचायत में धनराशि आती है। और ये बहुत ही बेहतर ये चीज़ देखने को मिल रहा है कि जो भी ग्राम पंचायत अब नगर पंचायत में जाने वाली है, जो भी इसके कर्मचारी हैं वो भी नगर पंचायत के कर्मचारी में विलुप्त हो जाने वाला है। ऐसा नहीं है कि उनको निकाला जाएगा, ये आप लोग अपने दिमाग से हटा दीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे साथियों के मन में ऐसा अपडेट था कि अगर ऐसा होता है नगर पंचायत में तब्दील हो जाती है ग्राम पंचायत, तो जो भी ग्राम पंचायत के कर्मचारी हैं उनका क्या होने वाला है। ज़रूर कुछ ना कुछ पद दिया जाएगा, आप लोग चिंतित नहीं होइए। हाँ, बहुत सारे ऐसे भी सवाल आते हैं कि अगर निकाला जाता है या फिर नगर पंचायत में पद दिए जाते हैं तो क्या पद होगा, कैसा पद होगा, इस पर तो मैं अभी विस्तार से नहीं बात कर पाऊंगा। लेकिन जो ये अपडेट है सबसे पहले आप इसको देखिए और समझिए। और जहां तक ग्राम प्रधानों की बात है तो ग्राम प्रधानों की प्रधानी तो खतरे में आती दिख रही है, और सफाई कर्मचारी जितने भी हैं उनका जॉब बिल्कुल ही सेफ है, क्योंकि अब वो नगर पंचायत के सफाई कर्मचारी बन जाने वाले हैं, तो उनको चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। अब रही बात जो भी संविदा कर्मचारी हैं, दोस्तों आपको भी पता होगा कि सफाई कर्मचारी तो परमानेंट है, लेकिन जो संविदा कर्मचारी है उनका क्या होने वाला है, तो कुछ ना कुछ पद दिया जाएगा, आप लोग निश्चिंत रहिए। सबसे पहले आप अपडेट देखिए, उसके बाद फिर आगे चर्चा करेंगे। नई नगर पंचायतों के गठन व सीमा विस्तार से कई ग्राम सचिवालयों पर ताला लगेंगे। 250 प्रधानों की प्रधानी खत्म होगी, यानी कि 250 जो गांव है दोस्तों वो अब नगर पंचायत में तब्दील हो जाएंगे और 250 में कुछ नगर पंचायतें बना दी जाएंगी। यहाँ पे सीधा सीधा कहा जा रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं तो 18 नगर पंचायतें बनाई गई हैं और 20 का सीमा विस्तार हुआ है, यानी कि इसका पूरा लेखा जोखा तैयार कर लिया गया है। आगे ग्राम प्रधान चुने जाने के सवा साल के भीतर ही प्रधानी जाने की नौबत आ गई है।
जी हाँ, करीब 250 ग्राम प्रधानों की प्रधानी जल्द ही चली जाएगी। यह नहीं, इन ग्राम पंचायतों में तैनात कंप्यूटर ऑपरेटर और मनरेगा की मजदूरी से जुड़े ग्राम रोजगार सेवक की नौकरी भी जाएगी। अभी छह महीने पहले ही इन कंप्यूटर ऑपरेटरों की भर्ती की गई है। ऐसा प्रदेश सरकार का द्वारा पिछली कैबिनेट बैठक में 18 नई नगर पंचायतों के गठन और 20 मौजूदा नगर पंचायतों के सीमा विस्तार का फैसला करने के कारण हो रहा है। जल्द ही प्रदेश की करीब ढाई सौ ग्राम पंचायतों का वजूद खत्म हो जाएगा। पिछले साल अप्रैल मई में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव हुए थे और उनके बाद जून में ग्राम पंचायतों का गठन हुआ था। प्रदेश सरकार द्वारा नई नगर पंचायतों के गठन और सीमा विस्तार के निर्णय के बाद खत्म होने वाली इन ग्राम पंचायतों के प्रधान, कंप्यूटर ऑपरेटर और ग्राम रोजगार सेवक सबकी चिंता बढ़ गई है। ब्लॉक प्रमुख की जा रही प्रमुखी। आजमगढ़ में तो मार्टिनगंज के ब्लॉक की प्रमुखी इस फैसले की वजह से जा रही है। यह ब्लॉक प्रमुख जिस ब्लॉक से क्षेत्र पंचायत सदस्य चुनाव चुना गया था, वह ब्लॉक अब नई नगर पंचायत में शामिल होने जा रहा है। एक अनुमान के अनुसार करीब पाँच से सात ग्राम पंचायतों को मिलाकर नई नगर पंचायत बनेगी। सीमा विस्तार की वजह से भी करीब सवा सौ ग्राम पंचायतें खत्म होंगी। कुछ प्रभावित ग्राम प्रधान इस निर्णय के खिलाफ अदालत की शरण लेने की भी तैयारी कर रहे हैं। पंचायती राज ग्राम प्रधान संगठन ने भी सरकार के इस फैसले पर नाराजगी जताई है। संगठन के प्रवक्ता ललित शर्मा का कहना है कि अगर राज्य सरकार को यही करना था तो सवा साल पहले इन ग्राम पंचायतों में चुनाव नहीं करवाना था। बताते चले कि पंचायती राज विभाग ने भी नई नगर पंचायतों के गठन व नई नगर पंचायतों की सीमा विस्तार के प्रस्ताव पर आपत्ति दर्ज करवाई थी। आगे सफाई कर्मचारी की नौकरी नहीं जाएगी, ये तो सीधा सीधा बोला गया है। आगे आप देख सकते हैं यहाँ पे सीधा दिया गया है कि दस हज़ार तक की आबादी पर दस वार्ड बनाए जाएंगे। इसके बाद पच्चीस सौ की आबादी पर एक वार्ड बनाया जाएगा। वार्डों की गठन के बाद इन पर सात दिनों के अंदर आपत्तियां मांगी जाएंगी। इससे पहले सीमा विस्तार होने वाले एक सौ इक्यावन निकायों में वार्ड गठन का काम पूरा कराया जा चुका है। तो साथियों, देखा आपने कैसी अपडेट है और बिल्कुल ही अजीब अपडेट है। सभी ग्राम प्रधान जो हैं बिल्कुल इससे विचलित होंगे जो भी ग्राम पंचायतें आएंगी इसमें। अब रही बात की पंचायती राज विभाग ने भी इस पर नाराज़गी जताई है और जो भी ग्राम प्रधान है उसको लेके कोर्ट में जा रहे हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए, अगर ऐसा होना होता तो फिर तो जब ग्राम पंचायत के चुनाव हुए थे उसी समय ये कर दिया जाना चाहिए था, ऐसा भी ग्राम प्रधान बोल रहे हैं। और ग्राम प्रधान इसको लेके इसको एक मुद्दा बना के, मोटिव बना के जो कोर्ट है उसके समीप जा रहे हैं, लेकिन उस पर कोर्ट का क्या रिएक्शन होता है ये बात देखने योग्य है। अब रही बात दोस्तों कि जो भी ग्राम पंचायतें हैं, इस अपडेट में आपको देखने को मिला होगा कि पंचायत सहायक और जो भी रोजगार सेवक हैं उनकी नौकरी खतरे में है, लेकिन ऐसा बिल्कुल ही नहीं है। मैं इस पेपर कटिंग को झुठला रहा हूं दोस्तों, क्योंकि ये जो कटिंग है इसको आपको नहीं मानना है। अगर आप चिंतित हो रहे हैं इस अपडेट को लेके, इस कटिंग को लेके और पढ़ के आप लोगों के मन में ये शंका है कि हमारी नौकरी चली जाएगी, तो आप लोग निश्चिंत रहिए, आपकी नौकरी नहीं जाने वाली है। दोस्तों उम्मीद करेंगे आपको तमाम जानकारी अच्छी लगी होगी। ऐसी तमाम जानकारी के लिए आप हमारे साथ बने रहें, हम आपको हर एक लेटेस्ट अपडेट से लगातार रूबरू कराते रहेंगे। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलता है जानकारी के साथ अगली वीडियो में। फिलहाल के लिए विदा लेंगे दोस्तों, जय हिंद।